आपको जब मच्छर काटती है, आपको कब खाना खाना है, भूख कब लगती है, पानी किस टाइम पीना है, किस टाइम सोना है, कौन सा काम कब करना है, कैसे करना है, ये जो सारी चीज़ें डिसाइड कौन करता है? आपका दिमाग। आपके बॉडी वैसे ही काम करती है जैसे आपका दिमाग उस बॉडी को इंस्ट्रक्शन देती है। लेकिन लेकिन क्या हमने ये कभी सोचा है कि ये दिमाग कैसे सोचता है, कहाँ से इसको ऊर्जा आती है और किस तरह से हम इस दिमाग में ऊर्जा की स्रोत को बनाए रखें? तो इसी के बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों, और ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं फ्रॉम द बुक सकारात्मक सोच की शक्ति। हेलो दोस्तों, मेरा नाम अनिमा है, मैं एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच हूँ। उसके साथ साथ मुझे बुक्स पढ़ने बहुत पसंद है। जो भी बुक्स मैं पढ़ती हूँ उसके सारे चैप्टर आपके साथ डिस्कस करती हूँ, ठीक है। तो अभी जो बुक हम डिस्कस कर रहे हैं उसका नाम सकारात्मक सोच की शक्ति है। इसके पिछले चैप्टर में हमने ये बहुत अच्छी तरह से डिस्क्राइब किया था कि हम अपने दिमाग को किस तरह से शांत करें, क्योंकि जब तक हमारा दिमाग शांत नहीं होगा हम अच्छी तरह से डिसीजन नहीं ले पाएंगे, अच्छी तरह से कोई भी काम हंड्रेड परसेंट नहीं कर पाएंगे। तो कोई भी काम को अच्छी तरह से करने के लिए दिमाग का शांत होना ज़रूरी है। तो उस दिमाग को कैसे शांत किया जाए और शांत दिमाग हमारे साथ किस तरह से हमारे फेवर में काम कर सकता है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है। Please do check my last video. आज हम डिस्कस करेंगे कि इस दिमाग से कहाँ से शक्ति आती है और इस शक्ति की, इस ऊर्जा की स्रोत को हम कैसे बनाए रखें। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमने क्या बोला था कि हमारे दिमाग में रहता क्या है, हमारे विचार। हमारे विचार जो होते हैं, सोच जो होती है, वो मेन इंग्रेडिएंट होता है हमारे दिमाग की, ठीक है। तो हमारा दिमाग कहाँ से काम करता है? हमारी सोच से। तो सबसे पहला स्रोत जो है, एनर्जी की स्रोत है, वो है हमारे खुद की विचार, हमारे खुद की सोच। हम जैसे सोचेंगे, अगर दिन भर हम सोचेंगे कि दिन में ये गलत हुआ, ये गलत हुआ, ये नहीं होना चाहिए, तो आपको एंड ऑफ द डे आपको थकावट महसूस होने लग जाएगी, आपका दिमाग काम करना बंद कर देगा, ठीक है। अगर आप अपने विचारों में ही सोच रहे हैं कि मैं हर वक्त काम कर सकता हूँ, मेरे अंदर यूनिवर्स की शक्ति है, डिवाइन की शक्ति है, मैं डिवाइन का एक पार्ट हूँ, मैं हर काम अच्छी तरह से कर सकती हूँ, अगर इस तरह की सोच आप अपने आप को देते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको काम करने के लिए एनर्जी आ जाती है। तो सबसे पहला जो आपका ऊर्जा का स्रोत आता है वो आता है हमारे खुद के विचारों से। आप जितना ज़्यादा अपने विचारों को सही रखेंगे उतना ज़्यादा आपके अंदर एनर्जी क्रिएट होगी, ठीक है। और देखिए, जब हम ये जो विचार है, हमने पिछले एपिसोड में बात किया था कि हमारे विचार और हमारे शब्द ये दोनों परिपूरक होते हैं, ठीक है। हमारे विचार जैसे होते हैं हमारे शब्द वैसे होते हैं, हमारे शब्द जैसे होते हैं हमारे विचार भी वैसे होते हैं। इसीलिए हमें अगर आउटर वर्ल्ड से शुरू करना है तो हमारे शब्दों को सही करना होगा, हमेशा हमें पॉजिटिव ही बोलना पड़ेगा। अगर हम कुछ कोई काम कर रहे हैं तो हमें उसके बारे में पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव बोलना है, वहाँ से हमें एनर्जी आती है काम करने के लिए, एक्शन लेने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहली स्रोत है हमारे विचार, हमारे अच्छी सोच और अच्छी शब्द, ठीक है। देन दूसरा चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जहाँ से हर कोई एनर्जी पाती है, सूरज वहीं से उगते हैं, वहीं से नदी नाला में पानी जाती है, उसी स्रोत से ही वायु बहती है, उसी स्रोत से, उसी एनर्जी की वजह से हमारी ज़िंदगी चलती है। वो है the higher consciousness, the divine, the universe, the God, आप जो भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हाईएस्ट जो एनर्जी सोर्स है वो है, वो डिवाइन है। तो हमें ऊर्जा कहाँ से मिलती है? वहीं से मिलती है। लेकिन <clears throat> उनके साथ ऊर्जा, उनकी ऊर्जा पाने के लिए हमें एक सामंजस्य बिठाना पड़ता है, ठीक है। अगर आप कोई भी सक्सेसफुल इंसान को सुनेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि वो हमेशा अपने सामंजस्य बिठा के रखते हैं उस डिवाइन पावर के साथ। तो आज इस वीडियो में <clears throat> मैं कुछ स्टेप्स आपको बताऊंगी जिसको करके आप अपने, अपने साथ, खुद के साथ उस डिवाइन को कनेक्ट कर सकते हैं, वो सामंजस्य ला सकते हैं। तो सबसे पहले आपको रिलैक्स हो जाना है, ठीक है। तो रिलैक्स कैसे होना है इसका कोई फॉर्मूला नहीं है। जैसे हमने बोला कि हमारे शब्दों का ही प्रभाव रहता है हमारे शरीर के ऊपर, हमारे मन के ऊपर, हर किसी के ऊपर। तो आप जब सिर्फ अपने एक एक अंग प्रत्यंग का नाम लेके सिर्फ बोलते हैं कि रिलैक्स है, रिलैक्स है, रिलैक्स है, हमारे आंखें रिलैक्स है, नाक रिलैक्स है, चिक्स रिलैक्स है, शोल्डर रिलैक्स है, तो धीरे धीरे आपकी बॉडी ना रिलैक्स होते जाएगा। और देखिए ये सिर्फ बोलने से नहीं होता है, ये आपको करना पड़ेगा। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तभी ये आपके एक्सपीरियंस में आएगी और जब आप इसको फील करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कैसा फील हो रहा है और ये आपको कहाँ तक लेके जा रही है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमेशा याद रखिए, feeling is the secret and consistency is the key. हमेशा आपको अपनी फीलिंग्स को प्रैक्टिस करना पड़ेगा कंसिस्टेंटली। तो सबसे पहले जब आप रिलैक्स रिलैक्स बोलते जाएंगे, एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पर सही में आप पूरी तरह से रिलैक्सेशन को महसूस करेंगे, ठीक है। और ये महसूस करने की बात है, ये हम आपको ऐसे दिखा ही नहीं सकते, ठीक है। तो आप इसको प्रैक्टिस कीजिए। महसूस करने के बाद एक टाइम जब आ जाएगा कि आपको लगेगा कि आप पूरी तरह से रिलैक्स हो चुके हैं, तब आप उस डिवाइन एनर्जी को आवाहन कीजिए। आप अपने आप को ये सुझाव दीजिए कि डिवाइन की एनर्जी हमारे शरीर में प्रवाहित हो रहा है, इसीलिए हम हमेशा ऊर्जावान हैं। हमारी शक्ति उस ग्रेटर पावर, उस डिवाइन एनर्जी के साथ कनेक्टेड है, तो हमारी ऊर्जा कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती। जब आप इस तरह के सुझाव अपने आप को देंगे और उस कुछ टाइम बाद जब आप आंखें खोलेंगे तो आप कितने ही थकान क्यों ना हो, कितने ही परेशान क्यों ना हो, नए तरीके से आपका शरीर, आपका मन काम करना शुरू कर देता है, ठीक है। ये हो गया दूसरा उपाय। तीसरी चीज़ ये है जो कि बहुत अहम बात है, बहुत प्रैक्टिकल बात है, वो ये है कि देखिए, अगर आप काम करते टाइम ज़्यादा थका, थकान आपको लग रहा है, इसका मतलब ये है कि आपको उस काम में इंटरेस्ट नहीं है, चाहे वो कोई भी काम हो, ठीक है। किसी के बातें सुनना हो, किसी के साथ बात करना हो, या फिर आपके कोई ऑफिस के काम हो, या फिर कुछ भी हो, कुछ भी काम आप जब कर रहे हैं ना, अगर उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा तो आपको थकावट होना ही होना है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें कंट्रास्ट है, आपको इंटरेस्ट भी है और आपको थकान भी लग रहा है, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। इसलिए जो भी काम आप कर रहे हैं और थकान महसूस हो रही है तो इस, ये डायरेक्ट इंडिकेशन है कि वो काम में आपका इंटरेस्ट नहीं है, या फिर कहीं ना कहीं आपको उस, आपकी जो इंटरेस्ट है वहाँ लूज़ हो रही है, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि कहाँ आपको काम करना है, ठीक है। तो जो भी काम आप कर रहे हैं ना, तो सबसे पहली बात यह है कि आप अपने पसंद का काम कीजिए, या फिर अगर आपके काम, आपके पसंद का काम नहीं है लेकिन काम तो करना ही है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, कुछ तड़का लगा सकते हैं। जैसे आपको दाल खाना ही है लेकिन दाल आपको अच्छे नहीं लगते, तो आप उसमें थोड़ा सा प्याज लहसुन का छौंक लगा सकते हैं, लगा सकते हैं ना, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, है ना, थोड़ा सा तो लगेगा। तो आप इस तरह से कुछ कुछ अपने क्रिएटिविटी को अपने काम में यूज़ करके उसमें उस काम को अपने हिसाब से बना सकते हैं, बना सकते हैं। ये कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अगर आप थोड़ा सा सोचेंगे, थोड़ा सा अपने इनर गाइडेंस को फॉलो करेंगे तो ये बहुत आसानी से हो जाती है, ठीक है। तो देखिए, जो भी काम आप कर रहे हैं ना, उस काम को करने के नए-नए तरीके ढूंढिए, नए-नए चीज़ें उसमें ऐड कीजिए, आपकी लाइफ में नए-नए चीज़ें ऐड कीजिए। हमेशा डे टू डे रूटीन में मत रहिए। कुछ कुछ अपने उत्साह को, खुद को उत्साहित करने के लिए कुछ कुछ चीज़ें अपने लाइफ में रोज़ रोज़ नई चीज़ें ऐड कीजिए, चाहे वो काम में हो, चाहे वो रिलेशनशिप में हो, चाहे वो बच्चों के साथ हो, कुछ भी हो, चाहे वो खाने में हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऐड करके अपनी ज़िंदगी को उत्साहित करते रहिए और जितना ज़्यादा आप अंदर से उत्साह से भरे रहेंगे, आपको कुछ भी करने के लिए आपकी जो एनर्जी का जो सोर्स है वो सोर्स बने रहेगी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत छोटे-छोटे स्टेप्स थे जो कि हम सबको ही फॉलो कर सकते हैं। इसको फॉलो करके उस डिवाइन के साथ कनेक्शन बिठा के, अपनी सोच को थोड़ा सा बदल के, अपने काम में थोड़ा सा क्रिएटिविटी यूज़ करके, बस ये तीन स्टेप करके ना हम बहुत इजीली अपने शरीर की एनर्जी का जो स्रोत है उस स्रोत को बनाए रख सकते हैं, हमेशा ENERGETIC फील कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then bye bye, thank you so much.